नमस्कार दोस्तों, सुशांत सिंह राजपूत से संबंधित एक खबर आई थी अभी कुछ दिनों पहले, जिसमें सुशांत सिंह राजपूत पे आरोप लगाया था कि सुशांत सिंह राजपूत काफ़ी ज़्यादा डिप्रेशन में थे, नशे में रहते थे, जिसके कारण से उन्होंने अपने जीवन समाप्त किया। ये बातें कही थी कृति सेनन ने और उसके बाद से पूरी तरह से हंगामा मच गया हर तरफ से, क्योंकि कृति सेनन की ये बातें किसी ने एक्सेप्ट नहीं किया। और लोगों का ये कहना है, कुछ कमेंट्स मेरे यूट्यूब चैनल पे भी आए और सबने ये कहा कि कृति सेनन अगर ऐसी कोई बातें थी तो ये उस वक्त क्यों नहीं बोली कि आज उन्हें करीब एक साल आठ महीने बाद ये बातें याद आ रही है कि सुशांत सिंह राजपूत डिप्रेशन में थे और फिल्म फ्लॉप होने के कारण वो शराब रात भर पी गए। ऐसी बातें कृति सेनन ने एक इंटरव्यू में कहा था। लेकिन जब से ये बातें कृति सेनन ने कही है उसके बाद से सुशांत के फैंस का गुस्सा काफ़ी चरम पे है और बहुत सारे लोगों ने उन्हें काफ़ी ज़्यादा ट्रोल किया और उनसे सवाल पूछे कि इतने दिनों तक आप कहाँ थे, क्यों नहीं आपने कुछ कहा। और ये एक ऐसी बातें उन्होंने कह दी कि जिससे कि जांच एजेंसियों को भी बहुत सारी मदद मिल सकती है, क्योंकि एक-एक व्यक्ति का बयान काफ़ी महत्वपूर्ण है इस मामले में। और इस मामले में अभी तक जांच एजेंसियों के हाथ में ऐसा लगता है कि कुछ आया नहीं है, या फिर वो कुछ बड़े ऐसे प्लान में है जो कि मामले को ही ख़त्म कर दिया जाए, क्योंकि पिछले लगभग एक साल आठ महीने से ये जांच चल रही है और अभी तक जांच के नाम पे शून्य है, सिफर है, कुछ नहीं है। और जो सुशांत के फैंस है उनका गुस्सा लगातार बढ़ता जा रहा है और लेकिन वो कभी भी मायूस नहीं है। वो लगातार इस बात को कह रहे हैं कि कब हमें न्याय मिलेगा, कब हम इस बात के लिए आश्वस्त हो जाएंगे कि भारत में भी जो न्यायपालिका है उसके अंदर विश्वास बना हुआ है लोगों का। परंतु अभी तक की जो जांच एजेंसियों की जो भूमिका है वो कहीं ना कहीं फेल साबित हो रही है और हर तरफ से ये आवाज़ उठने लगी है कि क्या सुशांत सिंह राजपूत को न्याय मिलेगा, क्या सुशांत सिंह राजपूत को इंसाफ मिलेगा। और इन सवालों का जवाब देते देते हमें भी ऐसा लगता है कि कुछ ना कुछ गड़बड़ी चल रही है, कुछ ऐसी बातें चल रही है जिससे कि हम कह सकते हैं कि देर काफ़ी हो रहा है और इस मामले में कोई भी ऐसी बातें नहीं हो रहा है जिससे कि हमें ये लगे, हम आश्वस्त हो जाएं कि हमें इंसाफ जल्दी मिलेगा। वैसे एक चीज़ और है कि इंसाफ की इस लड़ाई में सभी लोग बहुत ही एक्टिव तरीके से काम कर रहे हैं और ये एक्टिव तरीका काफ़ी आगे चलता रहेगा। जय हिंद, जय भारत।